नमस्ते बच्चों, इसके पहले अपने मेरा वीडियो देखा होगा, जिसमें मैंने आपको संग्या सिखाया था और आज भी मैं आपको व्याकरण से संबंदित एक विशे पढ़ाने जा रही हूं आशा करती हूं कि आप ध्यान से सुनेंगी पढ़ाने से पहले मैं आप से सवाल पुछना चाती हूं कि आपके घर पर कौन-कौन रहते हैं तो आप मुझे बोलोगे मम्मी पापा, दादा-दादी, चाचा-चाची और हम दोनों भाई बैंद रहते हैं तो हां हर परिवार में इतने सदस्य सदस्य हमें देखने को मिलते हैं लेकिन यदि मैं दादा को दादी बोल दू और दादी को दादा बोल दू तो क्या सही होगा? नहीं क्यों? क्यूंकि जो दादा है वो पुरुष है और जो दादी है वो इस्त्री है और लेकिन हमें ये कैसे पता चलता हैं कि ये पूरूर्ष हैं और ये इस्त्री हैं तो इसकी जानकारी हमें लिंग द्वारा पता चलता है तो हाँ, आज मैं आपको ब्याक्रण से संबंदित लिंग पढ़ाने जा रही हूँ तो आएए देखते हैं, लिंग जो है, लिंग को इंग्लिश में हम जेंडर भी कहते हैं यहाँ पे आपको एक चित्र दिखाई दे रहा होगा जो एक परिवार का है जिसमें हमें दादा-दादी दिखाई दे रहे हैं, माता-पिता दिखाई दे रहे हैं, चाचा-चाची दिखाई दे रहे हैं और भाई-बेहन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे मैंने कुछ संग्या शब्दों को गोला किया है जैसे कि यहाँ पे दादा, चाचा, पिता, भाई, यह जो चारो संग्या शब्दे हैं, यह क्या है? पुरुष, तो यह पुरुष जाती में आते हैं, और वही पे जो दादी, माता, चाची और बहन, यह जो चारो संग्या शब्दें, यह किस में आते हैं? इस्त्री जाती में तो संध्या स्रशब्द का जो रूप हमें पूरुष जाती और इसरी जाती दोनों का बोध कराता है उसे हम लिंग कहते हैं इस चित्र के अलावा भी आपको यहाँ पे जानवरों के भी चित्र दिखाए दे रहे होंगे जिसमें मुर्गा मुर्गी, शेर शेरनी, बैल गाय और मौर्नी दिख रहे हैं तो आईए अब हम चलते हैं आगे की ओर जहाँ पे मैं आपको बताऊंगी लिंग के भेड तो लिंग के दो भेड होते हैं एक होता है पूलिंग और दुसरा होता है इसरी लिंग पूरुष जाती का बोद कराने वाले शब्दों को हम पूलिंग कहते हैं और इसरी जाती का बोद कराने वाले शब्दों को हम इसरी लिंग कहते हैं तो पूरुष जाती और इसरी जाती मैंने आपको चित्र में दिखा दिया है लेकिन इसके अलावा भी कही लिंग्य ऐसे होते हैं जिसे हम नहीं पहचान पातें और पहचानने में कठिनाई होती है जैसे यहाँ पे दो उधारन दिख रहे होंगे कि पहला उधारन है फूल खिला है, कली नहीं खिली है तो जो खिला है और खिली है शब्द है वो है क्रिया तो खिला है से पता चलता है कि फूल यहाँ पे पुलिंग है और खिली है से पता चलता है कि जो कली है वो इस्त्रिलिंग है अब यहाँ पर दुसरा जो उधारन है वो है ताला, लटका है, चाबी भी लटकी है तो लटका से पता चलता है कि ताला जो है वो पुलिंग है और लटकी है से पता चलता है कि जो चाबी है वो इसरी लिंग है तो आशा करती हूँ कि आपको लिंग समझ में आया होगा और लिंग के भेद भी आप जान सकोगे, जान पाए होगे अब हम आगे की और चलते हैं जो की है वचन जिसे इंग्लिश में हम नमबर के नाम से जागते हैं तो जैसे की अब मेरे हाथ में आप देख रहे होंगे कि ये क्या है एक पैंसिल है ठीक है लेकिन अगर मैंने यहां पे ज्यादा पैंसिल ले लिए तो ये पैंसिल से क्या हो गया पैंसिले हो गया तो शब्द के जिस रूप से हमें एक या एक से अधिक होने का पता चलता है उसे हम वचन करते हैं तो वचन के भी दो भेद होते हैं एक होता है एक वचन और दुसरा होता है बहुवचन एक वचन को इंग्लिश में हम singular बोलते हैं बहुवचन को plural तो शब्द के जिस रूप से एक के होने का पता चलता है उसे हम एक वचन कहते हैं और शब्द के जिस रूप से हमें एक से अधिक होने का पता चलता है, उसे हम कहते हैं बहुचन. तो यहाँ पर भी मैंने एक चित्र चिपका के रखा हैं, जिसमें आपको एक लड़की दिख रही होगी, और यहाँ पर एक से अधिक लड़किया दिखाए दे रही हैं. तो लड़की का क्या हो जाएगा? लड़किया. चिडिया का क्या हो जाएगा? चिडिया. तितली का क्या हो जाएगा? तितलिया. चूहा का क्या हो जाएगा? चूहे. पतंग का क्या हो जाएगा? पतंगे. और बस का क्या हो जाएगा? बसे. यानि एक से जब एक से अधिक हो होने का पता चलता है उसे हम वचन कहते हैं तो यहीं पर मैं अपना लिंग और वचन समाप्त करती हूं धन्यवाद